veer kunwar singh 1857 के जगदीशपुर के जागीरदार और क्रांतिकारियों में से एक थे। veer kunwar singh ने भारत की स्वाधीनता के लिए जो साहस दिखाया वह इतिहास में दर्ज है। वर्टिकल बार इनका जन्म बिहार के भोजपुर जिले के जगदीशपुर नामक गांव में सन 1777 में हुआ था। वर्टिकल बार इनके पिता बाबू साहबजादा सिंह प्रसिद्ध शासक भोज के वंशजों में से थे। वर्टिकल बार उनके छोटे भाई अमर सिंह, दयालु सिंह जाने माने जागीरदार थे। वह बिहार के उज्जैनिया परमार क्षत्रिय और मालवा के प्रसिद्ध राजा भोज के वंशज हैं। इसी वंश में महान चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य ने भी जन्म लिया था। 80 साल की उम्र में kunwar singh ने अंग्रेजों का सामना किया और हाथ में गोली लगने के बाद अपना हाथ खुद ही काट लिया था। नाम veer kunwar singh, अन्य नाम veer kunwar singh, बाबू kunwar singh, जन्म सन 1777, जन्मस्थान भोजपुर जिले के जगदीशपुर नामक गांव में। कार्य क्रांतिकारी परिवार, पिता बाबू साहबजादा सिंह, माता रानी पंचरत्न देवी, भाई अमर सिंह और दयालु सिंह, पत्नी धर्मन बाई। प्रसिद्ध 1857 की क्रांति का नेतृत्व के रूप में मृत्यु 26 अप्रैल 1858, मृत्यु स्थान जगदीशपुर, शाहाबाद जिला, बंगाल प्रेसिडेंसी, भारत। उम्र मृत्यु के समय 80 वर्ष की आयु में। धर्म हिंदू। साल 1846 में अंग्रेजों को भारत से भगाने के लिए हिंदू और मुसलमानों ने मिलकर कदम बढ़ाया। मंगल पांडे की बहादुरी ने सारे भारतीयों में जोश भर दिया। वर्टिकल बार वही बंगाल के बैरकपुर, रामगढ़ के सिपाहियों और बिहार के दानापुर रेजिमेंट ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया। कई जगह पर विद्रोह आग बबूला हो रहा था। मेरठ, कानपुर, इलाहाबाद, झांसी और दिल्ली में भी विद्रोह की ज्वाला जल उठी। वर्टिकल बार ऐसे में veer kunwar singh ने भारतीय सिपाहियों का मार्गदर्शन किया। सन 1857 की क्रांति का नेतृत्व veer kunwar singh, veer kunwar singh ने किया। वर्टिकल बार जिस समय क्रांति की शुरुआत हुई उस समय उनकी उम्र 80 वर्ष थी। जानकारी के मुताबिक विद्रोह का दमन करने के लिए अंग्रेजी सेना की सिख रेजिमेंट भेजे, लेकिन veer kunwar singh की सेना ने उन्हें परास्त कर उन्हें हरा दिया। आरा नमक जगह से वापस आते समय veer kunwar singh को गंगा नदी पार करते वक्त हाथ में गोली लग गई थी।
उनके हाथ तथा कलाई में गंभीर चोट आई थी, जिसकी वजह से खून रुक नहीं रहा था। ऐसे में शरीर में जहर फैल जाने का खतरा भांपते हुए kunwar singh ने अपनी ही तलवार से अपना हाथ काट दिया और गंगा नदी में प्रवाहित कर दिया। खून ज्यादा बह जाने की वजह से kunwar singh की हालत बिगड़ गई। दो दिन तक बेहोशी की हालत में रहने के बाद 26 अप्रैल 1858 को उन्होंने आखिरी बार अपनी तथा अपने गढ़ जगदीशपुर का झंडा लहराता झंडा देखा, जिसके बाद उन्होंने प्राण अपने त्याग दिए। kunwar singh की मृत्यु के बाद उनके भाई वीरवर अमर सिंह ने कमान संभाली। veer kunwar singh और उनका विवाह एक तरफ जहां पुरुष भारत की स्वाधीनता के लिए अपनी जान न्योछावर कर रहे थे, वहीं दूसरी और महिलाएं भी बराबर उनके साथ खड़ी थी। उनमें से एक है बिहार के आरा की धर्मनबाई। बात 1857 के स्वतंत्रता संग्राम के समय की है, जब मुजरा देखने के दौरान उनकी मुलाकात हुई, जब से दोनों एक दूसरे से प्रेम करने लगे और इस वजह से उन्होंने धर्मन बाई से शादी कर ली।